हाँ जी, जय जिनेंद्र। गाइस, हमारा Legal Aptitude चल रहा है और Legal Aptitude में ऑलरेडी हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ख़त्म कर चुके हैं। हम लोगों ने elements of company law start किया हुआ है, right? Chapter number 4 of legal aptitude. Legal aptitude की 17 क्लासेस हो चुकी है, ये 18th class है। और Company Law की ऑलरेडी हम 2 क्लासेस कर चुके हैं। हमारे Youtube चैनल पर दोनों क्लासेस अपलोडेड है Deep Gyan क्लासेस के ऊपर। जो स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम हमारी वीडियोस देख रहे हैं उनको मैं इन्फॉर्म कर दूं कि हम cs executive entrance test की सारी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट अपने Youtube चैनल पर अपलोड कर रहे हैं। Notes के लिए आपको हमारी व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट लिस्ट ज्वाइन करनी पड़ेगी। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight triple one nine six seven three two. तो यहाँ पर आप रिक्वेस्ट सेंड कीजिए कि आपको हमारी ब्रॉडकास्ट लिस्ट ज्वाइन करनी है और हम आपको अपनी लिस्ट में ऐड कर लेंगे। फिर जो भी नोटिफिकेशंस है वो आपको मिलते रहेंगे, राइट। तो हमारे इस नंबर को अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट के अंदर ऐड कर लीजिएगा, सेव कर लीजिएगा और हमें रिक्वेस्ट सेंड कर दीजिएगा ब्रॉडकास्ट लिस्ट के लिए, ठीक है। स्पेसिफिकली लिखिएगा कि I want to join CS executive entrance test broadcast list. चलिए जी, तो जी फर्स्ट टू क्लासेस के अंदर हम लोगों ने क्या कवर किया है? हम लोगों ने देखा कि मीनिंग ऑफ कंपनी, कंपनी का मतलब क्या है। फिर जी nature and characteristics of company के अंदर हम लोगों ने सबसे पहले कॉर्पोरेट पर्सनैलिटी को डिस्कस किया था, सारे एग्जांपल्स हम लोग डिस्कस कर चुके थे। उसके अलावा जी देखिए, मैं आप लोगों को आ, एक स्टोरी के फॉर्म में, फर्स्ट क्लास में एक स्टोरी के फॉर्म में ओवरऑल कंपनी का स्ट्रक्चर समझा चुका था, ठीक, जिसके अंदर हम लोगों ने सारी करैक्टरिस्टिक्स को कंसिडर करने की कोशिश की थी। आ जाइए जी, अब हमें स्टार्ट करना है लिमिटेड लाइबिलिटी से, second characteristic of the company. अच्छा, कुछ स्टूडेंट्स को अभी भी शायद समझ में नहीं आया कि एसोसिएशन ऑफ पर्सन में और कंपनी में क्या डिफरेंस है। बेटा, कंपनी भी एक एसोसिएशन ऑफ पर्सन ही है, एक ऐसी association of person which is formed for a common object. एक ऐसी association of person which is formed for a common objective. और कॉमन ऑब्जेक्टिव कंपनी केस में क्या होता है? बिजनेस, राइट। मान के चलिए टेक्सटाइल का बिजनेस करना चाहते हैं चार लोग, तो वो चारों मिलकर एक कंपनी स्टार्ट करेंगे, तो वो चारों लोग जब मिले तो क्या बन गए? Association of person. किस चीज़ के लिए मिले? टेक्सटाइल के बिजनेस के लिए मिले आपस में, राइट। कॉमन ऑब्जेक्टिव है और वो चारों लोग मिलकर कंपनी स्टार्ट करेंगे। कंपनी कैसे स्टार्ट करेंगे? कहता है उन वो जब मिले तो एसोसिएट तो हो ही गए फॉर अ कॉमन पर्पस। जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिलते हैं तो आपस में एसोसिएट तो हो ही जाते हैं, लेकिन जब वो अपनी इस एसोसिएशन को रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास अंडर Company Law रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास अपनी इस कंपनी को रजिस्टर करवा लेते हैं, अपनी इस एसोसिएशन को रजिस्टर करवा लेते हैं, तो उनकी एसोसिएशन लॉ की नज़रों में क्या बन जाती है? कंपनी। लॉ की नज़रों में कंपनी बनने का मतलब क्या है? कहता है जी जो भी Company Law के अंदर उस एसोसिएशन को बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, एडवांटेजेस मिलने वाली है, करैक्टरिस्टिक्स मिलने वाली है, वो तभी पॉसिबल है जब वो अपने आप को आरओसी के पास रजिस्टर करवा ले, तभी लीगली हम उसे कंपनी बोलेंगे इन लीगल सेंस, तभी वो कंपनी बोली जा सकती है। अगर वो एसोसिएशन ऑफ पर्सन अपने आप को रजिस्टर नहीं करवाती Company Law में रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास, तब तक वो सिर्फ एसोसिएशन ऑफ पर्सन रहेगी, कंपनी नहीं होगी, राइट। एसोसिएशन ऑफ पर्सन की लॉ की नज़रों में कोई लीगल एग्जिस्टेंस नहीं है। लॉ कहता है ए बी सी डी चार लोग मिलकर काम कर रहे हैं, तो भैया ये इंडिविजुअली भी हर तरह से लाइबल है इस एसोसिएशन के लिए। अगर इस एसोसिएशन ने पचास लाख का उधार लिया है किसी से, तो पचास लाख रुपए इन चारों से भी रिकवर किए जा सकते हैं। अगर तीन भाग गए, खाली डी ही फंसा, तो डी से अकेले से भी रिकवर किए जा सकते हैं। इसका मतलब लॉ की नज़रों में ये चारों अभी भी अलग अलग ही हैं, बस मिलकर काम कर रहे हैं। लेकिन जब ये एसोसिएशन कंपनी की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी और उसी के पास रजिस्टर हो जाएगी अंडर Company Law, तो लॉ कहेगा भैया अब तो ये चारों क्या बन गए, एक कंपनी बन गए। तो इंडिविजुअल की कोई आइडेंटिटी नहीं है। आइडेंटिटी किसकी है? कहता है जी कंपनी की आइडेंटिटी है। ठीक है, जो काम होगा कंपनी के नाम पर होगा। अगर केस फाइल करना है कंपनी के नाम पर केस फाइल करना है, पैसे रिकवर करने हैं कंपनी से पैसे रिकवर करने हैं। आप किसी भी मेंबर को या डायरेक्टर को डायरेक्टली टच नहीं कर सकते। लिमिटेड लाइबिलिटी, लिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब क्या है, ध्यान से समझिएगा इस पॉइंट को, जो आपकी बुक में दे रखा है उससे थोड़ा सा आगे जाकर समझा रहा हूँ। कहता है जी अगर हम लाइबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो तीन तरह की कंपनी बनाई जा सकती है। एक तो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स, एक कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी और एक unlimited company. Company limited by shares, company limited by guarantee और अनलिमिटेड कंपनी। तो जब आप कंपनी बनाने जाओगे तो आप बकायदा बताओगे रजिस्ट्रार को कि भैया आपको कौन सी कंपनी बनानी है। तो बेसिकली जो हम फॉर्म फिल करेंगे ना कंपनी इनकॉर्पोरेशन का, तो उस फॉर्म में ऑप्शन दी गई होगी कि आप कौन सी कंपनी बनाना चाहते हो, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर या कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी या unlimited company. Company limited by shares का मतलब क्या है? कहता है जी जहां पर कंपनी की शेयर कैपिटल होगी, company having share capital. Share capital का मतलब मैं आपको प्रीवियस टू क्लासेस में समझा चुका हूँ, राइट। जहां पर कंपनी की शेयर कैपिटल होगी, मान के चलिए कि ए B C D, चार लोग मिलकर कंपनी स्टार्ट करना चाहते हैं। ए कहता है भैया मैं अपने घर से पच्चीस हज़ार रुपये ला सकता हूँ काम के लिए। बी कहता है भैया मैं अपने घर से पचास हज़ार रुपये ला सकता हूँ काम के लिए। सी कहता है भैया मैं पिचहत्तर हज़ार रुपये ला सकता हूँ काम के लिए। डी कहता है यार मैं तो पचास हज़ार रुपये ही ला सकता हूँ काम के लिए। टोटल मिलाकर इनके पास पैसा कितना हो गया? कहता है जी दो लाख रुपये। टोटल मिलाकर पैसा कितना हो गया? दो लाख रुपए। अब इन्होंने डिसाइड करना है कि ये जो काम करने जा रहे हैं क्या ये पार्टनरशिप की फॉर्म में करेंगे या कंपनी की फॉर्म में करेंगे। ये खुद कौन डिसाइड करेगा? कहता है ए बी सी डी, जो लोग काम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अगर ये पार्टनरशिप की फॉर्म में काम स्टार्ट करना चाहते हैं तो फिर पार्टनरशिप एक्ट एप्लीकेबल है। अगर कंपनी के फॉर्म में काम स्टार्ट करना चाहते हैं तो इन लोगों को बाकायदा अपने आप को रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास रजिस्टर करवाना पड़ेगा। तो जी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज पूछेगा कि भैया आप जो कंपनी बना रहे हो कौन सी बना रहे हो? ये कहेंगे लिमिटेड बाय शेयर्स, क्योंकि हम लोग कैपिटल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो रजिस्ट्रार पूछेगा ठीक है आप लोग खुद डिसाइड कीजिए कि आपके शेयर की फेस वैल्यू क्या होगी। क्या बात कर रहा हूँ मैं? फेस वैल्यू क्या होगी? फेस वैल्यू का मतलब क्या हुआ? कहता है ओरिजिनल वैल्यू, एक्चुअल वैल्यू, या इसे हम क्या बोलेंगे एक्चुअल वैल्यू, या इसे हम क्या बोलेंगे नॉमिनल वैल्यू। तो सारे एक ही है, एक ही मतलब है चारों टर्म्स का कि जी आपके शेयर्स की फेस वैल्यू या ओरिजिनल वैल्यू या एक्चुअल वैल्यू या नॉमिनल वैल्यू क्या होगी। आपकी कैपिटल है दो लाख, आप कहते हो जी हम लोग दस रुपये का एक शेयर रखेंगे, तो दस से डिवाइड कर देंगे तो कितने शेयर हो जाएंगे? कहता है जी बीस हज़ार। कितने शेयर हो जाएंगे? बीस हज़ार। तो जी आपने रजिस्ट्रार को कहा कि देखिए जो हमारी कंपनी है उसकी share capital is two lakh rupees divided into twenty thousand shares of rupees ten each. तो हम इस तरह से अपने बिजनेस में कैपिटल इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। अब जी इसको फेस वैल्यू क्यों बोल रहा हूँ मैं? जो चीज़ भी मैं बताए जा रहा हूँ ध्यान से सुनते रहिएगा, बाद में जाके सारे हाथ पैर जोड़ेंगे और आपके सामने कंपनी खड़ी पाएगी। ठीक है, ज़रूरी नहीं है जो बुक में दिया हुआ है सिर्फ वही बताऊँगा, जो बुक में दे रखा है वो समझाने के लिए भी तो और चीज़ें समझानी पड़ेगी ना, तो हर चीज़ बड़े ध्यान से सुनते रहिएगा। तो जी इसको हम फेस वैल्यू क्यों बोलते हैं? कहता है क्योंकि ये ओरिजिनल वैल्यू है, नॉमिनल वैल्यू है, अभी कोई एडिशन नहीं है, कोई इसके अंदर डिडक्शन नहीं है। एडिशन डिडक्शन का क्या मतलब होता है? मैंने कहा कि मान के चलते हैं कि दो लाख रुपए से काम शुरू किया कंपनी ने, जब दो लाख से काम शुरू किया तो कंपनी ने डिसाइड किया, मतलब ए बी सी डी ने डिसाइड किया कि कितने रुपए पर शेयर होगा टेन रुपीज़। तो जी नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए? चलो जी ये क्या है, कहता है जी share capital of the company. ठीक, अब जी पूरा साल हो गया काम करते हुए और कंपनी ने एक लाख का प्रॉफिट भी अर्न किया, तो जी कंपनी के पास टोटल कितने पैसे हो गए? मैं बड़ी सिंपल सी वेग सी लैंग्वेज में फिलहाल बात कर रहा हूँ। कंपनी के पास कितने पैसे हो गए? कहता है दो लाख प्लस एक लाख, कंपनी के पास तीन लाख रुपए हो गए। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? कहता है अभी भी नंबर ऑफ शेयर्स तो उतने ही है, कितने? ट्वेंटी थाउजेंड। अब जी ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स में तीन लाख को डिवाइड किया जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स में तीन लाख को डिवाइड किया जाएगा, तो एक शेयर की वैल्यू कितनी हो गई अब? कहता है जी कायदे से देखा जाए तो एक शेयर की बुक वैल्यू, बुक वैल्यू कितनी हो गई? कहता है पंद्रह रुपये। थ्री लाख को ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स, शेयर्स थोड़ा ना इंक्रीज हुए हैं भाई, जो इनिशियल कैपिटल थी उससे काम करते रहे, अब एक लाख का प्रॉफिट और हो गया, तो टोटल मैं मान के चल रहा हूँ कंपनी के पास तीन लाख रुपए हो गए। वो किसकी एसेट है? कहता है जी जितनी भी एसेट है नंबर ऑफ शेयर्स में डिवाइड की जाएगी। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? दो लाख बीस हज़ार शेयर्स हैं, तो तीन लाख को बीस हज़ार शेयर्स में डिवाइड करेंगे तो बुक वैल्यू कितनी आ गई? कहता है पंद्रह, जबकि फेस वैल्यू क्या है, ओरिजिनल वैल्यू क्या है? दस, राइट। तो कहता है नॉमिनल वैल्यू डिफरेंट हो सकती है बुक वैल्यू से, बुक वैल्यू डिफरेंट हो सकती है मार्केट वैल्यू से। कैसे डिफरेंट होगी मार्केट वैल्यू से बुक वैल्यू? कहता है जी मार्केट में मान के चलो टेन परसेंट रिटर्न है, टेन परसेंट रिटर्न मतलब अगर कोई दो लाख रुपए लगा के काम करता है तो उसको पूरे साल में बीस हज़ार रुपये बचेंगे। अगर कोई दो लाख रुपए लगा के काम करेगा तो उसे पूरे साल में बीस हज़ार रुपये बचेंगे। भैया ये तो कंपनी बड़ी ही प्रॉफिटेबल है जो दो लाख रुपए लगा के काम शुरू किया और एक लाख बच गया, मतलब जितना मार्केट में रिटर्न है उसका पाँच गुना ज़्यादा बच गया। कितना टाइम से ज़्यादा बच गया? कहता है जी टोटल मिला के इसको तो पाँच गुना ज़्यादा बच गया, एक लाख रुपए बच गया। ठीक है, अब जी अगर मैं, ध्यान से देखिएगा, अगर मैं इस कंपनी का एक शेयर पाँच गुना ज़्यादा का ले लूँ, पचास रुपये का एक शेयर ले लूँ मैं इस कंपनी का, तो भी मुझे प्रॉफिट कितना मिलने वाला है? कहता है जी एक लाख रुपए का प्रॉफिट है डिवाइडेड बाय ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स, एक लाख रुपए का प्रॉफिट है डिवाइडेड बाय ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स, तो पर शेयर प्रॉफिट कितना आया? सिर्फ प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ मैं फिलहाल, शेयर के वैल्यू की बात नहीं कर रहा। प्रॉफिट कितना था? एक लाख रुपए, शेयर कितने थे? ट्वेंटी थाउजेंड, डिवाइडेड डिवाइड किया तो पर शेयर प्रॉफिट कितना आया? पाँच रुपये। कहता है अगर मैं ये जो दस रुपये का शेयर है जिसकी फेस वैल्यू ओरिजिनल वैल्यू दस रुपये है, इसको पचास का ही परचेज कर लूँ तो भी क्या घाटा है? पाँच रुपये तो रिटर्न मिल रहा है मुझे पूरे साल में एक शेयर के ऊपर।
पाँच रुपये तो रिटर्न मिल रहा है, कितना हुआ? कहता है दस परसेंट। मार्केट में भी तो यही रिटर्न मिलेगा अगर मैं कहीं और इन्वेस्ट करूँगा तो। तो भैया वो बंदा कंपनी का शेयर दस रुपये वाला शेयर कहेगा बीस में भी लेने को तैयार हूँ, दूसरा कहेगा तीस में भी लेने को तैयार हूँ, चौथा कहेगा चालीस में भी लेने को तैयार हूँ, क्योंकि वो लोग एक्चुअली में इस शेयर की वैल्यू मार्केट रिटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपेयर कर रहे हैं कि यार हम चालीस रुपये लगाएंगे और पाँच रुपये का हमें रिटर्न मिल गया तो भैया हमें तो लगभग बारह परसेंट रिटर्न मिल गया। दूसरा कहता है यार मैं तीस रुपये लगाऊंगा और मुझे पाँच रुपये का रिटर्न मिल गया तो पंद्रह रुपये, पंद्रह परसेंट से भी ज़्यादा का रिटर्न मिल गया, राइट। तो बेसिकली बात यहाँ रिटर्न की हो रही है। तो मार्केट वैल्यू डिटरमाइन की जाती है on the basis of return, ठीक है। बुक वैल्यू जिसे हम दूसरे वर्ड्स में इंट्रिंसिक वैल्यू बोलते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू जो कि बेस्ड होती है upon the assets of the company, जबकि मार्केट वैल्यू जनरली कहता है जी एसेट्स को भी दिमाग में रखा जाता है कंपनी के, बिजनेस प्रोफाइल को भी दिमाग में रखा जाता है और रिटर्न्स को भी दिमाग में रखा जाता है, ठीक है। ये जो प्रोसेस हमने समझा ना कि on the basis of returns, इस प्रोसेस को बोलते हैं कैपिटलाइजेशन। कैपिटलाइजेशन, कितनी कैपिटल लगा के क्या रिटर्न मिलने वाला है। कहता है हमें क्या मतलब है शेयर दस रुपये का है, बारह का है, पंद्रह का है, हमें तो ये बताओ हम कितने पैसे इन्वेस्ट करेंगे तो कितना रिटर्न मिलेगा। अगर एक शेयर हम तीस रुपये का ले रहे हैं तो हमें कितना रिटर्न मिल रहा है, कहता है पाँच रुपये। भैया बहुत सारा रिटर्न मिल रहा है, कायदे से मार्केट में तो सिर्फ कितना मिलता है, दस परसेंट मिलता है रिटर्न, मतलब तीन रुपये रिटर्न मिलता, या तो पाँच रुपये रिटर्न मिल रहा है, तो भैया बहुत रिटर्न मिल रहा है ये तो, राइट, लगभग सोलह परसेंट रिटर्न मिल रहा है तो। तो डिपेंड करता है ना किस चीज़ पर, कैपिटलाइजेशन पे, रिटर्न्स पे डिपेंड करता है। तो मार्केट वैल्यू डिफरेंट हो सकती है, बुक वैल्यू डिफरेंट हो सकती है, और फेस वैल्यू का मतलब ओरिजिनल वैल्यू, शेयर की एक्चुअल वैल्यू। जिस तरह अगर मैं कहूँ कि कोई प्रोडक्ट मार्केट में सौ रुपये का है लेकिन ब्लैक में कितने का बिक रहा है, कहता है जी एक सौ पचास रुपये का, तो मार्केट वैल्यू कितनी हो गई, ये मार्केट वैल्यू है, ये क्या है, फेस वैल्यू है, ठीक है। अगर मान के चलो प्रोडक्ट पिट गया, सौ रुपये का प्रोडक्ट है, कोई अस्सी में ही परचेज नहीं कर रहा, तो दुकानदार डिस्काउंट में सेल कर रहा है, कहता है ले लो यार सत्तर में ले लो, तो ये क्या होगी, मार्केट वैल्यू होगी। तो market value may be more than the face value, may be less than the face value, market value may be different from the book value. और मार्केट के केस में तो सेंटीमेंट्स बहुत वर्क करते हैं, खासकर शेयर मार्केट के केस में। लोगों को लग रहा है ये कंपनी चलने वाली है, इसके बिजनेस चलने वाला है, शेयर्स के रेट बढ़ने वाले हैं, वो ज़्यादा में भी लेना परचेज करना प्रेफर करेंगे, ठीक है।
तो जी इन लोगों को खुद डिसाइड करना है जी हमारी जो बिजनेस होगा हमारा वो पार्टनरशिप के फॉर्म में होगा, कंपनी के फॉर्म में। अगर कंपनी के फॉर्म में होगा तो जी लिमिटेड बाय शेयर्स होगा, क्योंकि प्योर बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से लोग स्टार्ट करना चाहते हैं। और जब लिमिटेड बाय शेयर्स होगा तो ये डिसाइड करेंगे जी हम कितनी कैपिटल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, क्या पर शेयर की वैल्यू रहेगी, टोटल मिलाकर कितने हमारे शेयर्स रहेंगे। तो ऐसी कंपनी को हम बोलते हैं लिमिटेड बाय शेयर्स, जैसे कि आपकी रिलायंस है, टाटा है, एसबीआई है, जितनी भी आप companies day to day routine life में सुनते हो वो सारी क्या है, लिमिटेड बाय शेयर्स। ठीक, अब जी आपने इनिशियली क्या किया, कहता है जी एक बंदे ने लगाया पच्चीस हज़ार रुपये, तो उसे कितने शेयर मिल जाएंगे? कहता है एक शेयर दस रुपये का, तो इसे मिल जाएंगे पच्चीस सौ शेयर इंटू में टेन। दूसरे ने लगाया पचास हज़ार रुपये, तो जी इसको पाँच हज़ार शेयर मिल जाएंगे इंटू में टेन। तीसरे ने लगाया पचहत्तर हज़ार रुपये, इसे जी साढ़े सात हज़ार शेयर मिल जाएंगे इंटू में टेन। चौथे ने लगाया पाँच हज़ार रुपये, इसे पाँच हज़ार शेयर मिल जाएंगे इंटू में टेन। टोटल मिला के कितने शेयर्स हो गए, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स हो गए। पर शेयर की वैल्यू कितनी हो गई, टेन। यहाँ तक क्लियर है? ठीक, अब जी कंपनी खड़ी हो गई है, ध्यान से सुनते रहिए सारी बातें। कंपनी इनकॉर्पोरेट हो गई। इनकॉर्पोरेट करने वाले कौन थे? ए बी सी डी। इनको हम क्या बोलेंगे? इनको हम कहेंगे promoters, promoters of the company, जिन्होंने कंपनी को प्रमोट किया, जिन्होंने एक आइडिया डेवलप किया, बिजनेस आइडिया, उस आइडिया को कॉन्क्रीट फॉर्म में कन्वर्ट किया, रियलिटी में कन्वर्ट किया, कंपनी बनाई। They are the fathers of the company. Company को पैदा करने वाले हैं ये। और अब इनको डिसाइड करना है कि जो कंपनी के केस में हम क्या कहते हैं कि जी डायरेक्टर्स को अपॉइंट करना पड़ेगा। डायरेक्टर्स अलग हैं, मेंबर्स अलग हैं। जब ये कंपनी बना रहे थे तो ये क्या थे? Promoters of the company. जब कंपनी बन के खड़ी हो गई तब ये क्या बन गए? ये चारों कहते हैं मेंबर्स ऑफ द कंपनी. तब ये चारों क्या बन गए? Members of the company. क्यों? Because they are having the shares of the company. ठीक है, और क्योंकि ये इनिशियल मेंबर थे, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, ये क्या है? कहते हैं जी इनिशियल मेंबर्स। अगर आपने प्रीवियस क्लास सुनी हो, जो फर्स्ट क्लास मैंने दी थी उसमें बताया था दो डॉक्यूमेंट्स का मैंने जिक्र किया था, एक एमओए एक एओए। तो जी एमओए के अंदर क्या बताया जाता है? कहता है जी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंपनी, दुनिया को बताता है एमओए की कंपनी क्या है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, जिसे हम क्या बोलते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंपनी. किसके लिए है? कहता है जी MOA is for outsiders.
दुनिया को बताएगा कि कंपनी क्या है भैया, कंपनी का नाम क्या है, कंपनी का काम क्या है, कंपनी का घर क्या है। तो name of the company MOA में लिखा होगा, ठीक है। कहता है जी रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस क्या है, वो state in which registered office of the company is situated. भाई रजिस्टर्ड ऑफिस दिल्ली में है, मुंबई में, कहाँ पर है? काम तो कहीं भी कर सकती है, ऑल ओवर इंडिया भी कर सकती है, ऑल ओवर वर्ल्ड भी कर सकती है, लेकिन कोई ना कोई तो एक ऑफिस होना चाहिए ना जहाँ पर हम चिट्ठी पत्र संदेश भेज दे तो हमें दिल को तसल्ली मिल जाए कि भैया कंपनी को मिल गया, बात खत्म। तो रजिस्टर्ड ऑफिस क्यों बोलते हैं? क्योंकि this is registered with ROC, MOA के अंदर ये एड्रेस दे रखा होता है, ठीक है। कंपनी के ऑब्जेक्ट्स क्या हैं, मतलब बिजनेस, कंपनी के ऑब्जेक्ट्स क्या है। कहता है जो ऑब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं एमओए में, जो बिजनेस लिखा हुआ है, उससे बाहर जाकर कंपनी काम नहीं कर सकती। अगर कंपनी ने लिखा है कि भैया हमारा बिजनेस है टेक्सटाइल का, तो कंपनी सिर्फ टेक्सटाइल का ही काम कर सकती है, कोई और काम नहीं कर सकती। अगर कोई और काम करना है तो पहले इसको चेंज करना पड़ेगा, अल्टर करना पड़ेगा एमओए को, ठीक है जी। फिर जी कंपनी की कैपिटल क्या है, जैसे हमने कहा ना the share capital of the company is 2 lakh rupees divided into 20,000 shares of 10 rupees each. और कंपनी की लाइबिलिटी क्या है, मतलब लाइबिलिटी ऑफ मेंबर्स क्या रहेगी, लिमिटेड है, अनलिमिटेड है, लिमिटेड बाय गारंटी है, क्या है। तो जी एमओए में ये सारे क्लोज दे रखे होते हैं, clause 1, clause 2, clause 3, clause 4, clause 5, 5 clause दे रखे होते हैं एमओए के अंदर। Name of the company, state in which the registered office of the company situated, objects मतलब business of the company, capital structure of the company and liability of the members. और जी ये सारी चीजें कौन डिसाइड करेगा? कहता है initial members of the company, those who are the promoters of the company, मतलब ए बी सी डी, ये चारों मिलकर डिसाइड करेंगे कि भैया कंपनी का नाम क्या होना चाहिए। एक बार A B C D decide करें कंपनी का नाम क्या होना चाहिए, फिर A B C R O C D R O C के पास जाएंगे कि प्रभु हम बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, कंपनी के फॉर्म में स्टार्ट करना चाहते हैं, हम अपनी कंपनी का नाम दीप ज्ञान रखना चाहते हैं। तो जी coaching classes स्टार्ट करना चाहते हैं जिसका नाम दीप ज्ञान रखना चाहते हैं, ठीक है। तो जी आर ओ सी चेक करेगा, कि क्या दीप ज्ञान के नाम से कोई और coaching classes रजिस्टर्ड है हमारे पास, क्या कोई और कंपनी रजिस्टर्ड है हमारे पास। अगर आरओसी को लगेगा कि भैया कोई ऑब्जेक्शन नहीं है दीप ज्ञान क्लासेस नाम देने में, तो आरओसी कहेगा ठीक है, यू कैन प्रोसीड। इसका मतलब नेम रखने से पहले we have to take the consent of ROC in case of company. क्या पार्टनरशिप में ऐसा है? द आंसर इज नो। जो मर्जी नाम से पार्टनरशिप स्टार्ट कर लो। क्या एसोसिएशन ऑफ पर्सन में ऐसा है? द आंसर इज नो। जिस मर्जी नाम से एसोसिएशन ऑफ पर्सन स्टार्ट कर लो, जिस मर्जी नाम से सोल प्रोप्राइटरशिप स्टार्ट कर लो, क्योंकि ना तो सोल प्रोप्राइटरशिप लॉ की नज़रों में सोल प्रोप्राइटरशिप की लीगल एग्जिस्टेंस है, ना पार्टनरशिप की लीगल एग्जिस्टेंस है, ना एसोसिएशन ऑफ पर्सन की लीगल एग्जिस्टेंस है, बट लॉ की नज़रों में कंपनी की लीगल एग्जिस्टेंस है। तो लॉ कहता है भैया the name of the company shall be unique, जो किसी और का ना हो, ताकि कंज्यूमर को आपस में कंफ्यूजन ना हो। अगर दीप ज्ञान क्लासेस के नाम से दो कंपनियां होगी तो कंज्यूमर को कंफ्यूजन होगी कि कौन सी दीप ज्ञान क्लासेस की तरफ मुझे जाना है, राइट। तो कंपनी का नेम यूनिक होना चाहिए, इसलिए आरओसी के पास पूरा डेटाबेस होता है। तो आरओसी अपना डेटाबेस चेक करता है, आरओसी ट्रेडमार्क ऑफिस का डेटाबेस चेक करता है और देखता है कि किसी के पास कंपनी नाम का, दीप ज्ञान नाम का वर्ड है या नहीं है, और नहीं है तो आरओसी दीप ज्ञान को अलॉट कर देगा मुझे। जैसे आपने देखा हुआ है दीप ज्ञान के आगे आर लिखा होता है registered, because Deep Gyan is my registered trademark. Deep Gyan मेरा रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है, ऑलरेडी रजिस्टर्ड है मेरे नाम से, टू प्रोवाइड एजुकेशनल सर्विसेज, ठीक है। तो वाइडेस्ट अप्रोच है इसकी। इसका मतलब दीप ज्ञान के नाम से कोई और coaching या फिर एजुकेशन प्रोवाइड नहीं कर सकता, ठीक। तो अगर आप चाहोगे कि मैं दीप ज्ञान के नाम से कंपनी बनाऊं, ROC will not allow that, क्योंकि वो नेम ही नहीं आपको देगा, ठीक है जी। तो ये आरओसी के पास गए, नेम लिया, नेम लेने के बाद फिर आपने ये डिसाइड किया कि कौन से स्टेट में हमें रजिस्टर्ड ऑफिस क्रिएट करना है। मान के चल, चलते हैं ए बी सी डी चारों दिल्ली बेस्ड है, दिल्ली में रहने वाले हैं, तो ये दिल्ली में ही अपना रजिस्टर्ड ऑफिस सिचुएट करेंगे। फिर जी ऑब्जेक्ट क्लियर है जी, coaching प्रोवाइड करनी है, ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करनी है, राइट। कैपिटल दो लाख रुपए divided by ten, twenty thousand share capital होगी, और लाइबिलिटी क्या होगी, लिमिटेड होगी। लाइबिलिटी ऑफ मेंबर्स क्या होगी, लिमिटेड। अभी लिमिटेड वर्ड का मतलब समझाऊंगा, ठीक। ये सब किसने डिसाइड किया, ए बी सी डी ने, those who are the promoters of the company. लो जी एम ओ ए तैयार कर लिया। फिर जी दूसरा डॉक्यूमेंट क्या तैयार करेंगे, ए बी सी डी कहता है जी A O A, A O A articles of association. तो लोग खुद कह रहा है भैया your company is an association, कह तो रहा है कि आप जो कंपनी का आर्टिकल तैयार करोगे हम उसे क्या बोलेंगे, articles of association means rule book.
लोग कहते हैं हमें बताइए आपकी कंपनी का इंटरनल वर्किंग कैसे होगा। तो जी उस चीज़ के लिए आप एक डॉक्यूमेंट तैयार कीजिए, articles of association. And this articles of association is not for the outsiders, this is basically for the, कहता है जी, internal management of the company. Management of company basically ये क्या बता रहा है आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन की कंपनी के अंदर जो काम होगा, किसके पास क्या पावर होगी, कौन बोर्ड मीटिंग कॉल कर सकता है, डायरेक्टर्स कौन कौन है, तो ये सब चीज़ कहाँ लिखा हुआ है आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के अंदर। तो इसके जो क्लोज हैं आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के, वो भी कौन डिसाइड करेगा? कहता है ए बी सी डी ये लोग आपस में डिसाइड करेंगे कि आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के क्लोज क्या होंगे। तो कुल मिला के ये लोग डिसाइड करेंगे एम ओ ए में क्या होगा, ए ओ ए में क्या होगा, क्या लिखा जाएगा। और उसके बाद ये दोनों डॉक्यूमेंट्स लेकर, दोनों डॉक्यूमेंट्स लेकर पहुंचेंगे आर ओ सी के पास। प्रभु हमारी कंपनी इनकॉर्पोरेट कर दो, अपने पास रजिस्टर करवा लो, हम चार लोगों को एज कंपनी अपने पास रजिस्टर कर लो, ठीक है। तो आर ओ सी अगर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा आर ओ सी को, और आर ओ सी को लगेगा that you have complied with all the provisions of Companies Act 2013, तो ROC will declare you as a company. मैं कह रहा हूँ ROC will declare the A B C D as a company. Means ROC कहेगा now you are not an association of persons, you are a company and you can work as a company. चलो जी, कंपनी इनकॉर्पोरेट हो गई। अब जी ये लोग चारों मेरे पास आए, बाबूजी कंपनी तो हमने बना ली, अब क्या करें? मैंने कहा देखिए आप कंपनी बना चुके हो, तो अब आपको डिसाइड करना है कि who shall be the directors of the company. वैसे मैं आपको बता दूं, जब हम कंपनी इनकॉर्पोरेट करने जाते हैं तो initially we have to declare the directors of the company, ठीक। बट चलो अभी वो बात की बात है। तो भैया आपको डिसाइड करना है कि जी डायरेक्टर्स कौन होगा, क्योंकि Company Law कहता है that members can not interfere into day to day business of the company. Members have to appoint certain most competent persons to direct the business of the company and those persons will be called directors. तो जी ए बी सी डी ने कहा हम किसी और क्यों अपॉइंट करें, हमें नॉलेज पूरी है, तो एक काम करते हैं ए बी सी इन तीनों ने अपने आप को डायरेक्टर अपॉइंट कर लिया इन द कंपनी. क्या मेंबर अपने आप को डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं? Yes, the member can appoint themselves as the director of the company by the consent of the majority. चारों ने मिलकर डिसाइड किया होगा कि डायरेक्टर्स कौन बनेंगे, ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा। डी ने कहा यार मेरे पास और भी बहुत सारे काम हैं, तुम तीनों मिलके मैनेज करो कंपनी को, जो प्रॉफिट होगा मुझे देते रहना क्योंकि मैंने इन्वेस्टमेंट कर दी है, ठीक है। तो यहाँ पर ए बी सी क्या हो गई, कहता है ए बी सी डायरेक्टर भी हो गए और मेंबर भी हो गए।
डायरेक्टर भी हो गए और मेंबर भी हो गए। और यहाँ पर डी क्या रह गया, कहता है डी सिर्फ मेंबर है, D is not the not the director. ठीक, मींस कंपनी की डे टू डे वर्किंग को कौन हैंडल करेगा, कहता है A B C D will take the decision as the director and D can not interfere into the day to day business of the company. क्यों बनाया गया स्ट्रक्चर? क्योंकि कंपनी फॉर्म बिजनेस के अंदर हजारों लाखों लोगों को मेंबर बनाया जा सकता है बाय सेलिंग द शेयर्स। क्या लाखों लोगों को कंपनी में डिसीजन टेकिंग पावर दे दें? अगर ऐसा कर देंगे तो भैया सिर्फ फाइट होगी आपस में, एक दूसरे के विचार नहीं मिलेंगे, कंपनी काम तो कर ही नहीं पाएगी। तो ऐसा स्ट्रक्चर बनाया गया कि भैया मेंबर्स सारे के सारे कंपनी में नहीं घुसेंगे, ठीक, जिन लोगों को एज डायरेक्टर अपॉइंट किया जाएगा सिर्फ वही लोग कंपनी को डायरेक्ट करेंगे, कंपनी के बिजनेस को डायरेक्ट करेंगे on behalf of the members, because the actual owners are the members of the company. ठीक, अगर ये चाहते तो डी को भी डायरेक्टर बना सकते थे, नो डाउट, ठीक है ना, लेकिन चलिए जितने कम डायरेक्टर्स होंगे, अप्रोप्रिएट नंबर ऑफ डायरेक्टर्स होने चाहिए, ऐसा नहीं कि जिसको मर्जी उठा के डायरेक्टर बना लिया कंपनी में, ठीक है। तो जी अब ये ए बी सी डी को एज डायरेक्टर रेम्यूरेशन भी मिलेगी, प्लस कहता है जी एज मेंबर डिविडेंड भी मिलेगा, जो प्रॉफिट का हिस्सा होता है डिविडेंड भी मिलेगा। अभी मान के चलो कंपनी को एक लाख रुपए का, दो लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ, कंपनी ने एक लाख रुपए की रेम्यूरेशन दे दी ए बी सी डी को, अब प्रॉफिट कितना रह गया, एक लाख रुपए। तो जी ए को, बी को, सी को, तीनों को मिलाकर एक लाख रुपए की रेम्यूरेशन चली गई। अब कंपनी का प्रॉफिट कितना रह गया, अब जो प्रॉफिट रह गया ये मेंबर्स में बटेगा। तो जी मेंबर्स कौन है, कहता है जी A B C D. Members कौन है, ए बी सी डी, तो इनमें बटेगा। कहता है किस हिसाब से, नंबर ऑफ शेयर्स के हिसाब से। ए के पास कितने शेयर्स थे, कहता है जी टोटल मिला के शेयर कैपिटल थी ट्वेंटी थाउजेंड, तो वन लाख डिवाइडेड बाय ट्वेंटी थाउजेंड, तो पर शेयर कितना आ गया, प्रॉफिट पाँच रुपये। जिसके पास जितने शेयर्स है इनटू में पाँच रुपये कर लो, उसको उतना प्रॉफिट मिल जाएगा। तो जी जो डायरेक्टर्स को एडिशनल मिला तो भैया इनकी मेहनत के नाम का मिला। डी ने मेहनत थोड़ा ना की है कंपनी को चलाने में, सिर्फ कंपनी बनाई और अपना काम करता रहा अलग से दूसरा काम। इन्होंने कंपनी बनाई भी, कंपनी में काम भी कर रहे हैं, तो इनको दोनों चीज़ मिलेगी, रेम्यूरेशन भी मिलेगी प्लस प्रॉफिट भी मिलेगा, राइट। तो जी यहाँ पर जो ए बी सी डी है, मैं कह रहा हूँ जी ए बी सी डी में से ए बी सी डायरेक्टर भी बन गए, मेंबर भी बन गए, डी सिर्फ मेंबर है, लेकिन यही लोग तो थे इनिशियली जिन्होंने एम ओ ए बनाया था। तो भैया जब एम ओ ए बनाएंगे तो क्या ये एम ओ ए को साइन नहीं करेंगे? एग्रीमेंट कर रहे हैं, सब चीज़ डिसाइड कर रहे हैं, तो ये साइन नहीं करेंगे एम ओ ए ए ओ ए को, तो इन्हें हम क्या बोलेंगे, that these are the subscribers.
of the MOA. इन लोगों ने एमओए को सब्सक्राइब किया, अपने साइन करें, अपना नाम लिखा है, इन्होंने कहा ठीक है इन टर्म्स एंड कंडीशंस पर we are ready to incorporate the company. तो एमओए को भी सब्सक्राइब करेंगे, एओए को भी सब्सक्राइब करेंगे। जब कंपनी अच्छी चल पड़ी तो जी कंपनी ने सोचा और फंड्स इंट्रोड्यूस किया जाए कंपनी के अंदर। ए बी सी डी ने सोचा कि और फंड्स कंपनी में इंट्रोड्यूस किया जाए, कंपनी को बढ़ाया जाए। तो जी इन्होंने अपने फ्रेंड्स को कहा कि यार हम शेयर सेल करना चाह रहे हैं, कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहोगे? तो जी ई कहता है ठीक है मैं इन्वेस्ट करना चाहूँगा 2 लाख रुपए। तो जी कंपनी ई को 2 लाख रुपए के शेयर्स दे देगी। Now is the member of the company, new member of the company, but is not the promoter, क्योंकि इनिशियली कंपनी किसने प्रमोट की थी? इन लोगों ने। Is only the member not the promoter. Is not the subscriber of M O A O A, क्योंकि ई ने तो बाद में कंपनी को ज्वाइन किया है, तो E is the member but not the subscriber of M O A A O A. ठीक है, बाद में जो लोग जुड़ते जाएंगे कंपनी के साथ एज मेंबर, वो सिर्फ मेंबर होंगे, ना तो प्रमोटर होंगे ना ही सब्सक्राइबर टू MOA AOA होंगे। लेकिन ए बी सी डी क्या है, कहता है जी ये प्रमोटर्स भी है plus subscribers to MOA AOA भी है प्लस कंपनी के मेंबर्स भी है। ठीक है जी, तो जी या तो ऐसी कंपनी बनाई जा सकती है कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स। अब जी मैं कह रहा हूँ लिमिटेड बाय शेयर्स का क्या मतलब हुआ, हम वर्ड यूज कर रहे हैं लिमिटेड बाय शेयर्स। कहता है जी लिमिटेड बाय शेयर्स का मतलब ये है कि जो भी कंपनी का मेंबर बनेगा, जो भी इस कंपनी का मेंबर बनेगा वो कंपनी का शेयर परचेज करेगा। हर मेंबर को एटलीस्ट वन शेयर तो परचेज करना ही पड़ेगा, तभी तो कंपनी का मेंबर बनेगा। ठीक है, कहता है जी शेयर को ना यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट मान के चलो, वस्तु चीज मान के चलो। मैंने कंपनी का शेयर परचेज किया, कितनी वैल्यू थी? 10 रुपये, मैंने कंपनी को 10 रुपये दे दिए। Now I am the member of the company. अब जी कंपनी को लॉस हो उससे मेरा कोई मतलब नहीं है, कंपनी को लॉस होगा तो मेरा कोई मतलब नहीं है। अब ये लोग थे जिन्होंने कंपनी स्टार्ट की थी शुरुआत में 2 लाख रुपए से, शेयर कैपिटल 20,000 शेयर्स ऑफ 10 रुपीज़ ईच। तो जी मान के चलते हैं इनको नुकसान हो गया, एक साल काम किया नुकसान हो गया, और कंपनी की एसेट कितनी रह गई? सिर्फ 1 लाख। कंपनी की एसेट कितनी रह गई? सिर्फ 1 लाख। और कंपनी के सर पे लाइबिलिटी है कितनी? 3 लाख। कंपनी के सर पे लाइबिलिटी है 3 लाख। इन्होंने सोचा यार कंपनी बंद करो, नुकसान हो रहा है, कोई फायदा नहीं है। तो जी जो ये क्रेडिटर्स हैं, लाइबिलिटी होल्डर्स हैं, ये भैया कहेंगे कि हमें पैसे दो हमें पैसे दो। ए बी सी डी कहेंगे कि भैया we are the members of the company, आपने किसको दिया था उधार? कंपनी को। ए बी सी कहेंगे we are the directors of the company, आपने किसको दिया था उधार? कंपनी को। हमें पर्सनली तो नहीं दिया था ना, हमें पर्सनली तो नहीं दिया था ना। तो जी जो कंपनी की एसेट्स है वो बेच के जितना रिकवर हो सकता है उतना रिकवर कर लो, उससे ज़्यादा आप कुछ क्लेम नहीं कर सकते। आप जो क्लेम कर सकते हो किससे कर सकते हो? कंपनी से। कंपनी के पास कितने की एसेट है? एक लाख रुपए की। आप मैक्सिमम ये क्लेम कर सकते हो, आप हमसे पर्सनली कुछ क्लेम नहीं कर सकते। तो जी ए बी सी डी का लॉस क्या है? कहता है इनकी शेयर्स की वैल्यू जीरो हो गई। क्यों? इनके हाथ में कुछ बचा ही नहीं। तो इनके तो दो लाख रुपए गए, दो लाख रुपए गए, लेकिन कहता है जिन्होंने उधार दिया था उनका पूरा पैसा रिकवर नहीं हो पाएगा, उनको सिर्फ उतना ही पैसा मिलेगा जो कंपनी की एसेट्स बेचकर रिकवर हो सकता है। मतलब दो लाख रुपए, कहता है जी कोई रिकवर नहीं होगी, दो लाख रुपए कोई रिकवरी नहीं है। ये डायरेक्टली ए से, बी से, सी से या डी से पैसा रिकवर नहीं कर सकते। क्यों? यही तो सारा कंसेप्ट है, कंपनी की कॉर्पोरेट पर्सनैलिटी है। कंपनी कहता है जी ये कंपनी है जिसको मैनेज कौन कर रहा है? डायरेक्टर्स। डायरेक्टर्स को अपॉइंट किसने किया है? मेंबर्स। कंपनी का प्रॉफिट किसे जाएगा? मेंबर्स को। रेम्यूनरेशन किसे मिलेगी? डायरेक्टर्स को। कहता है क्रेडिटर्स यहाँ पर है, क्रेडिटर्स यहाँ पर है, क्रेडिटर्स के पास क्या ऑप्शन ओपन है? खाली ये, सिर्फ ये। क्रेडिटर्स सिर्फ किसके ऊपर केस फाइल कर सकते हैं? कंपनी के ऊपर। कहता है डायरेक्टर्स तक पहुंच ही नहीं सकते क्रेडिटर्स, पर्सनली डायरेक्टर के ऊपर केस फाइल नहीं कर सकते, पर्सनली मेंबर्स के ऊपर केस फाइल नहीं कर सकते, सिर्फ किसके ऊपर केस फाइल कर सकते हैं? कंपनी के ऊपर। भैया जब इन्होंने कंपनी के साथ डीलिंग की थी, बिजनेस किया था, उधार दिया था कंपनी को, तो मान के चला जाएगा कि इन्होंने कंपनी का एमओए पढ़ा था और एमओए में क्लियर कट लिखा था that the liability of the members shall be limited. Limited का मतलब कि मेंबर्स ने जो कंपनी के शेयर्स ले रखे हैं बस उसके नाम का पैसा देंगे मेंबर्स, और वो भी किसको देंगे मेंबर्स? किसके शेयर्स ले रखे हैं? कंपनी को। किसको देंगे? कंपनी को। तो जी मेंबर्स ने एक बार अपने शेयर्स के नाम के पैसे दे दिए कंपनी को, उसके बाद मेंबर्स का कोई लेना देना नहीं है। कंपनी को लॉस होगा तो कंपनी जाने और आप जाने, कंपनी को प्रॉफिट होगा तो कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करना चाहेगी तो मेंबर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करेगी या नहीं करेगी डिसीजन कौन लेगा? डायरेक्टर्स लेंगे। मेंबर्स के पास ये भी राइट नहीं है कि कंपनी को प्रॉफिट हुआ है तो मेंबर ये कह दे कि भैया प्रॉफिट हमारे में डिस्ट्रीब्यूट करो। कौन डिसाइड करेगा? डायरेक्टर्स डिसाइड करेंगे कि कंपनी के प्रॉफिट को मेंबर्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है या फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए, फ्यूचर कंटीजेंसी के लिए उठा के रखना है in the form of reserves.
हो सकता है डायरेक्टर थोड़ा प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर दे मेंबर्स में, थोड़ा उठा के रखे, हो सकता है सारा उठा के रखे, कुछ भी डिस्ट्रीब्यूट ना करे, हो सकता है डायरेक्टर सारा डिस्ट्रीब्यूट कर दे, कुछ भी उठा के ना रखे। तो depends upon the directors, because directors को ही तो अपॉइंट किया हमने कंपनी के बिहाफ पर राइट डिसीजन लेने के लिए, राइट। तो कहता है जी जो क्रेडिटर्स हैं they can not directly approach to directors, they can not directly approach to members for the recovery of their debts, they can only file case against the company. अब जी यहाँ पर मान के चलते हैं ये जो ई था जिसने दो लाख रुपए के कंपनी के शेयर्स लिए थे, दो लाख में से अभी सिर्फ एक ही लाख रुपए दिया था, मतलब इसे कंपनी का अभी एक लाख रुपए और देना था। तो क्या डायरेक्टर और क्रेडिटर्स डायरेक्टली ई को अप्रोच कर सकते हैं कि भाई तूने कंपनी का एक लाख रुपए देना है, कंपनी के बजाय हमें दे दे क्योंकि कंपनी ने हमारा पैसा देना है? The answer is big no. E क्या कहेगा, तेरे से ले रखा है कुछ, किससे लिया हुआ है, कंपनी से लिया हुआ है ना, तो मैं पैसे किसको दूंगा, कंपनी को दूंगा। मेरे ऊपर केस फाइल कौन कर सकता है for the recovery of money, company case file कर सकती है ई के ऊपर। तो मतलब जो भी कंपनी के मेंबर्स हैं वो कॉर्पोरेट शील्ड के पीछे छुपे हुए हैं। सीएस का मतलब कंपनी सेक्रेटरी नहीं, सीएस का मतलब कॉर्पोरेट शील्ड के पीछे मेंबर्स छुपे हुए हैं। कॉर्पोरेट शील्ड क्या कहती है, कहता है मेंबर्स या फिर डायरेक्टर्स, मेंबर्स या फिर directors are not personally liable for the loss या क्रेडिट या एनी एक्शन ऑफ कंपनी। भैया क्लियर कट कहा कॉर्पोरेट शील्ड ने कि बेटा जो भी यहाँ पर स्टेक होल्डर है, चाहे in the form of consumer, चाहे in the form of creditor, चाहे in the form of government, जो भी स्टेक होल्डर है उसने कंपनी से डील किया था, मेंबर थोड़ा ना डील किया था। आज मैं मारुति की कार लेने जाऊंगा, मैं मारुति से डील कर रहा हूँ, मारुति के मेंबर से, मारुति के डायरेक्टर से थोड़ा ना डील कर रहा हूँ। तो भैया उसने कंपनी से डील किया था और कंपनी ही लायबल है। मेंबर से डायरेक्टर्स तक पहुंचने की कोशिश मत करना क्योंकि कॉर्पोरेट शील्ड है। हाँ, कौन पहुंच सकता है मेंबर से डायरेक्टर्स तक? कंपनी। कौन पहुंच सकता है? सिर्फ कंपनी। और ये कंपनी भी मेंबर से क्या मांग सकती है? कहता है सिर्फ in case of company limited by shares. कहता है कंपनी भी मेंबर से क्या मांग सकती है? Unpaid money on the shares. क्या मांग सकती है? सिर्फ कि भैया आपने अगर कोई शेयर्स लिए है कंपनी से और उन शेयर्स का पैसा अभी अनपेड है, अनपेड money on shares, उन शेयर्स का पैसा अभी अनपेड है तो वो पैसा दे दीजिए, बस उतना मांग सकती है। तो मेंबर्स की लाइबिलिटी क्या हो गई, लिमिटेड। कहाँ तक, कहता है limited to unpaid money of the shares. एक बार मेंबर ने अपने शेयर कैपिटल के पैसे दे दिए, अपने शेयर्स जो परचेज किए थे उसके पैसे दे दिए, उसके बाद भैया मेंबर्स का कोई लेना देना नहीं है। इसलिए कहते हैं लाइबिलिटी है बट लिमिटेड। लाइबिलिटी कितनी है, बस जितना पैसा मेंबर ने अपने शेयर कैपिटल का नहीं दिया। अगर मेंबर ने सारा पैसा दे दिया अपने शेयर कैपिटल का, दस शेयर लिए थे, दस के नाम के पैसे दे दिए, तो भैया उस मेंबर की कोई लाइबिलिटी नहीं। कंपनी को एक करोड़ का नुकसान हो, पाँच सौ करोड़ का हो, पचास लाख का नुकसान, पचास करोड़ का नुकसान हो, ठीक है। अगर इस तरह से मेंबर्स के ऊपर लाइबिलिटी आने लग गई तो मैं किसी कंपनी के शेयर्स ही परचेज नहीं करूँगा। यार मैं मेंबर हूँ ना, तो मुझे बिजनेस में, डे टू डे बिजनेस में पार्टिसिपेट करने की परमिशन, ना ही मेरी बात सुनी जाती इन जनरल, एक इंडिविजुअल मेंबर की कोई बात नहीं सुनी जाती। तुम लोग डिसाइड कर रहे हो, मतलब डायरेक्टर्स डिसाइड कर रहे हैं कि क्या कंपनी करेगी क्या नहीं करेगी, राइट। वो डे टू डे वर्किंग को हैंडल कर रहे हैं। अब उनकी वजह से लॉस हो गया तो मैं क्यों बियर करूं, फिर मैं तो इन्वेस्ट ही नहीं करूंगा। मैं सिर्फ कितना इन्वेस्ट करता हूं आज के टाइम में, जितने का रिस्क लेने का मेरे में मेरी एबिलिटी है। मुझे लगता है चल एक लाख के शेयर्स ले ले, क्यों मेरे पास एक लाख रुपए स्पेयर पड़े पड़े हैं फॉर द इन्वेस्टमेंट. मैं एक लाख के शेयर्स क्या सोच के लूँगा कि चल मैक्सिमम से मैक्सिमम ये एक लाख रुपए जीरो होगा ना, कंपनी बिल्कुल भी डूब गई, शेयर्स की वैल्यू बिल्कुल खत्म हो गई, तो मैक्सिमम से मैक्सिमम एक लाख रुपए जीरो होगा। मैं ये सोच के थोड़ा ना इन्वेस्ट करूँगा चल एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर देता हूँ, कोई बात नहीं, कुछ टाइम बाद हो सकता है दस करोड़ की भी मेरे सर पे लाइबिलिटी आ सकती है कंपनी के नाम की, फिर मैं इन्वेस्ट ही नहीं करूँगा किसी कंपनी में, मतलब कंपनी फंड्स रेज ही नहीं कर पाएगी, राइट। तो आई थिंक लिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब समझ में आ गया in case of company limited by shares. फिर ये ऐसी कंपनीज भी होती है जो कि होती है कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। अब ये कंपनीज कौन सी होती है वो समझिए। अब मान के चलिए कि मेरे पास एक बड़ा सा बंगलो है, बड़ा सा हवेली मान लेते हैं, ठीक है जी। अब जी मैं इसको एक क्लब बनाना चाहता हूँ, तो जी क्लब बनाऊंगा तो क्लब के मेंबर्स भी बनाऊंगा, क्लब बनाऊंगा तो क्लब के मेंबर्स भी बनाऊंगा। तो जी मैंने क्या किया कि जो क्लब बनाया ये कंपनी के फॉर्म में बनाया, ठीक है। और जब आरओसी ने पूछा भैया आप कौन सी कंपनी बनाना चाहते हो, तो मैंने कहा कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी बनाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं क्लब की एक्टिविटी करूँगा, ठीक है जी। अब जब मेंबर्स बनाऊंगा तो मेंबर्स से मेंबरशिप फी भी लूँगा, लेट्स से पाँच हज़ार रुपये पर मेंबर मैंने मेंबरशिप फ़ी ली। अब जी मैंने मेंबर्स को कहा कि भैया जो आप ये पैसे दे रहे हो ये शेयर्स के नाम के नहीं दे रहे, I am not going to give you any shares, आप ये तो मेंबरशिप फ़ी दे रहे हो, क्लब है तो चलाने के लिए पैसे चाहिए, तो मान के चलते हैं मैंने इनिशियली सौ मेंबर बनाए, एक मेंबर से पाँच हज़ार रुपये लिए, मेरे पास पाँच लाख रुपये आ गए। तो ये पाँच लाख रुपये ये क्लब के पास आ गए। अब जो क्लब कोई भी फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा, मान के चलते हैं इंडोर गेम्स हैं, या फिर मान के चलते हैं फूड है, ड्रिंक्स है, ठीक है, ये कोई भी जो फैसिलिटी क्लब प्रोवाइड करेगा अपने मेंबर्स को ही तो प्रोवाइड करेगा, किसी आउटसाइडर को तो प्रोवाइड नहीं करेगा। और जी ये मेंबर्स जो ये फैसिलिटीज़ लेंगे सब्सिडाइज रेट पे, जनरली क्या होता है क्लब्स के अंदर सब्सिडाइज रेट कहते हैं, मान के चलते हैं, तो जो भी फैसिलिटी है कुल मिला के क्लब जो प्रोवाइड करेगा किसको प्रोवाइड करेगा, मेंबर्स। तो जी क्लब का बेनिफिट कौन लेने वाला है, मेंबर्स लेने वाले हैं, ठीक है। अब जब क्लब सामान मंगाएगा मार्केट से, उसका बेनिफिट कौन लेने वाला है, मेंबर्स लेने वाले हैं। तो मैं कहता हूँ देखो जी ये जो क्लब मैंने बनाया ना, in the form of company बनाया है, और जो भी इस क्लब का मेंबर बनेगा उसको एक चीज़ एग्री करनी पड़ेगी। क्या एग्री करनी पड़ेगी कि जी कल को अगर ये क्लब बंद होता है, ध्यान से सुनिएगा, at the time of winding up, winding up of club, कल को अगर ये क्लब बंद होता है तो जी क्लब के सर पे जो भी लाइबिलिटी होगी, क्लब के सर पे जो भी लाइबिलिटी होगी जो कि क्लब खुद अपनी एसेट से पे ऑफ नहीं कर सकता, which can not be paid by club, ठीक है, तो जो क्लब अपनी एसेट से पे नहीं कर सकता, कहता है जी member shall contribute to such liability, members shall contribute to the assets of the club.
जब भाई क्लब की एसेट में मेंबर कंट्रीब्यूट करेंगे तभी तो क्लब लाइबिलिटी पे ऑफ कर पाएगा। तो member shall contribute to the asset of the club कब, at the time of winding up if the club can not pay its liability. ठीक, तो जी यहाँ एक अमाउंट बता दी जाएगी कि पर मेंबर कितने की गारंटी दे रहा है, कि जी पर मेंबर की मान के चलिए गारंटी है टू थाउजेंड रुपीज़ की। हम ये पैसे आपसे कभी मांगने नहीं वाले जब तक क्लब गोइंग कंसर्न है, चल रहा है। हाँ, जब क्लब वाइंड अप होगा उस टाइम पर अगर क्लब अपनी लाइबिलिटी पे ऑफ नहीं कर पाया तो पर मेंबर से दो हज़ार रुपये तक मांगे जा सकते हैं कम क्लब की एसेट्स के लिए, ताकि ये सारे पैसे कहाँ जाएंगे, क्लब की एसेट्स में, ताकि क्लब अपनी एसेट्स से अपनी लाइबिलिटीज पे ऑफ कर सके। ठीक है, हो सकता है कि हर मेंबर से पाँच सौ पाँच सौ रुपये काम चल जाए, हो सकता है हर मेंबर से हज़ार हज़ार रुपये काम चल जाए, हो सकता है हर मेंबर से पूरे दो दो हज़ार रुपये लेने पड़े और उसके बावजूद भी क्लब की एसेट्स उतनी ना हो पाए जितनी क्लब की लाइबिलिटी है। तो मान के चलते हैं क्लब की एसेट्स थी एक लाख रुपए, क्लब ने सौ मेंबर्स बनाए थे, हर मेंबर से दो दो हज़ार लिए at the time of winding up कि भैया we are unable to pay the liability, तो दो दो हज़ार रुपये दे दो। तो जी सौ मेंबर से दो दो हज़ार रुपये लिए दो लाख रुपये हो गए। जो पहले पाँच हज़ार रुपये लिए थे मेंबरशिप फी, कहता वो तो खा गए ना, खुद मेंबर्स ही खा गए बेनिफिट ले लेके, तभी तो ये नौबत आ गई क्लब बंद करना पड़ गया है। ठीक है, तो जी अभी दो दो हज़ार रुपये और लिए तो टोटल मिलाई क्लब की एसेट्स कितनी हो गई, तीन लाख रुपए, लेकिन लाइबिलिटी तो पाँच लाख की है। कहता है अभी पे ऑफ नहीं हो पा रही, कहता है पे ऑफ नहीं हो पा रही तो कोई बात नहीं, ये तो भैया जो भी क्रेडिटर्स हैं उनको समझना था कि क्लब के मेंबर्स कितने हैं, हंड्रेड मेंबर्स हैं, पर मेंबर की लाइबिलिटी कितनी है, गारंटी कितनी ले रखी है पर मेंबर ने, सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज़ की ले रखी है। और कल को अगर क्लब के पास कुछ नहीं होगा तो मैक्सिमम दो लाख रुपए मेंबर से रिकवर किए जा सकते हैं। तो ये तो भैया उस बंदे को समझना था जो क्लब के साथ डील कर रहा था। कहता है एक बार अगर क्लब वाइंड अप होने जा रहा है उस वक्त जो मेंबर ने गारंटी ली हुई थी उतना अमाउंट दे दिया, उसके बाद you can not ask anything from the member. और वो भी ये जो दो हज़ार रुपये ये भी कौन मांग सकता है, कहता है क्लब, मतलब कंपनी। क्रेडिटर डायरेक्टली मेंबर को अप्रोच नहीं कर सकता, अगेन कॉर्पोरेट शील्ड, कॉर्पोरेट दीवार, कि बेटा डायरेक्टली मेंबर को टच नहीं कर सकते, डायरेक्टर को टच नहीं कर सकते। You can ask only, you can ask your money only to the company. Company चाहेगी तो company can ask it from the stakeholders, मतलब मेंबर्स। ठीक है, तो ये जो लाइबिलिटी क्लोज है, गारंटी क्लोज है, ये भी सिर्फ कहता है जी कंपनी मेंबर्स से इकट्ठे करेगी और जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको देगी। Direct stakeholders can not touch the members. ठीक है, और यहाँ लिमिटेड बाय गारंटी का मतलब क्या है, जो अमाउंट की गारंटी ले रखी है बस वहीं तक लाइबिलिटी लिमिटेड है, उससे ज़्यादा मेंबर का कोई लेना देना नहीं है।
ठीक। फिर जी चौ तीसरा आता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अनलिमिटेड लाइबिलिटी नाम अपने आप में क्या सजेस्ट कर रहा है, that the liability of the member shall be unlimited. तो इस केस के अंदर लाइबिलिटी ऑफ मेंबर्स क्या है, अनलिमिटेड। मेंबर्स क्या है जी, लाइबिलिटी ऑफ मेंबर्स अनलिमिटेड, मतलब जितना भी कंपनी को नुकसान होगा वो सारा मेंबर से रिकवर किया जा सकता है। कौन रिकवर करेगा, कंपनी। कहता है even in this case, even in this case corporate shield तो बनी रहेगी। मतलब जो स्टेक होल्डर्स है, कंज्यूमर्स है, क्रेडिटर्स है, गवर्नमेंट है, कोई भी जिसने कंपनी से पैसे रिकवर करने हैं वो डायरेक्ट मेंबर को टच नहीं कर सकता। Even in case of unlimited liability वो सिर्फ कंपनी पे केस फाइल करेगा, कंपनी मेंबर्स से रिकवर करेगी और फिर स्टेक होल्डर्स को देगी। कंपनी रिकवर कर सकती है मेंबर से, लेकिन डायरेक्टली मेंबर को कोई हाथ नहीं लगा सकता, डायरेक्टली मेंबर के ऊपर कोई केस फाइल नहीं कर सकता। ठीक है, तो यहाँ पर भी चाहे लाइबिलिटी ऑफ मेंबर अनलिमिटेड है, लेकिन कॉर्पोरेट शील्ड यहाँ पर भी है, मतलब members are liable only to the company, not to the stakeholders directly. ठीक है जी, तो इसलिए हम कहते हैं कि in case of company the liability of members क्या है, लिमिटेड। चाहे कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स हो या लिमिटेड बाय गारंटी हो या अनलिमिटेड कंपनी। अनलिमिटेड कंपनी कौन बनाता है? कहता है मेरे जैसा इंसान बना सकता है, जो मान के चलो 2001 2002 के अंदर अगर ऑनलाइन क्लासेस लाने की सोच रहा है और बैंक को कह रहा है भैया पैसे दे दो क्योंकि मैं एक सिस्टम डेवलप कर रहा हूँ जहाँ मैं ऑनलाइन क्लासेस रन करूँगा। बैंक कह रहा है पागल हो गया, ऐसा कभी होता है क्या? कब की बात कर रहा हूँ मैं, 2000 की, 2001 की, जब किसी किसी के घर में इंटरनेट हुआ करता था, स्कूल में भी कोई कोई इंटरनेट हुआ करता था, डॉट सिस्टम चला करते थे। उस वक्त मैं कह रहा हूँ जी आगे फ्यूचर में जाके देखना ऑनलाइन क्लासेस का ज़माना होगा। बैंक कह रहा पागल हो गया ये, 100% फेल हो जाएगा इसका प्रोजेक्ट, सारे पैसे डूब जाएंगे। तो भैया मैं कंपनी बनाऊंगा अनलिमिटेड लाइबिलिटी के साथ कि भैया देखिए अनलिमिटेड लाइबिलिटी है कंपनी की, मेंबर्स की, ठीक है, तो आप पैसे देने में डर क्यों रहे हो, जितना भी लॉस होगा कंपनी को कंपनी मेंबर से रिकवर करेगी और आपको दे देगी। तो ऐसे केसेस में जो कि बेसिकली एक न्यू वेंचर होता है, मार्केट में एक न्यू स्टार्टअप होता है, कुछ नया होता है, जहां लोग अगर लिमिटेड लाइबिलिटी वाला केस हो, ये दो केस हो, तो लोग पैसे ही नहीं देंगे जहां पर, तो वहां पर इस टाइप की अनलिमिटेड कंपनी बनाई जाती है। जैसे म्यूज़िक के केस में कि जी म्यूज़िक कंपनी लॉन्च करनी है, पता नहीं कामयाब होगी फेल होगी, तो पैसा रेज करने के लिए हम क्या कहेंगे, भैया अनलिमिटेड कंपनी बना रहे हैं या liability of the members will be unlimited. अगर कंपनी पैसा नहीं दे पाई आपका तो कंपनी अपने मेंबर्स से रिकवर करके आपको सारे पैसे दे देगी। ठीक है, हाँ जी, the privilege of limited liability for business debt is one of the principal advantage of doing the business under the corporate form of organisation. क्योंकि मैं जब कंपनी स्टार्ट करूँगा तो मैं सिर्फ अपने जेब से उतना पैसा निकालूंगा जितने का मैं रिस्क लेने की हिम्मत रखता हूँ। मैं उतने ही शेयर्स परचेज करूँगा जितने पैसे का मैं ये सोच के चल सकता हूँ कि मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या होगा, ये पैसे जीरो हो जाएंगे, right. The company being a separate person is the owner of its assets and bound by its liabilities. The liability of the members as the stakeholder extend to the contribution to the assets of the company up to the nominal value of the shares held and not paid by the member. Members की liability कितनी in case of company limited by shares? कहते हैं जितने मैंने शेयर्स लिए और उन शेयर्स के पैसे नहीं दिए, बस उतनी लाइबिलिटी। एक बार मैंने अपने शेयर्स के पैसे दे दिए उसके बाद मेरी कोई लाइबिलिटी नहीं। कहता है members even as a whole are neither the owner of the company, company is undertaking nor liable for its debt. तो अगर मैं किसी कंपनी के शेयर्स ले लिए तो इसका मतलब ये थोड़ा ना मैं उस कंपनी की सारी एसेट्स का मालिक बन गया। ना तो मैं उसका मालिक हूँ इंडिविजुअली, कोलेक्टिवली जो मेंबर्स सारे मिलकर कंपनी के मालिक है, इंडिविजुअली मैं कोई मालिक नहीं हूँ, राइट। ना ही मैं कंपनी के डेट के लिए लायबल हूँ। In other words a share holder is liable to pay the balance if any, if any लिखा हुआ है, due on the shares held by him when called upon to pay and nothing more, even if the liability of the company for exceed its assets. ठीक है जी, तो ये सारा आगे वही समझा रखा है जो मैंने आपको बताया था। इस केस लॉ में भी वही चीज़ बताई हुई है। The statute relating to the limited liability have probably done more than, ये कुछ नहीं है, मतलब इवन आप चाहो तो इसे काट भी सकते हो, एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी नहीं है। और जो चीज़ समझाने की थी वो चीज़ मैं आपको समझा चुका हूँ। इसके अंदर आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, चलो ये चीज़ तो मैं भी बाद में समझाऊंगा आपको, ये चीज़ यहाँ पर समझाने की नहीं है। आपको ये तो पता होना चाहिए कम से कम कि पब्लिक कंपनी क्या होती है, प्राइवेट कंपनी क्या होती है, minimum number of members in public company, private company क्या होते हैं। उसी के बाद आप ये चीज़ समझ पाओगे। तो जब मैं आपको पब्लिक कंपनी प्राइवेट कंपनी समझाऊंगा उस टाइम पर मैं ये पॉइंट आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है जी। चलिए जी, नेक्स्ट क्लास में we will start with the perpetual succession. आपको लग रहा होगा कि यार एक एक टॉपिक के ऊपर एक एक क्लास, भैया जो मैं समझा रहा हूँ ना, जब आप आगे जाओगे चैप्टर पे तो आप कहोगे हाँ यार ये चीज़ हम पहले समझ चुके हैं। तो वो चीज़ जो मैं आपको समझा रहा हूँ वो सब आप पढ़ने वाले हो, आज नहीं तो अगली दो क्लासेस में पढ़ने वाले हो। तो अभी जो कंसेप्ट मैं समझा रहा हूँ वो समझा के ही तो आगे चलूँगा ना, ठीक है जी। चलिए, टेक केयर।